नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों UP NHM ANM फार्मासिस्ट लैब टेक्नीशियन जिला आवंटन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ आज से वेरिफिकेशन शुरू। डीवी का पूरा प्रोसेस समझें। ज्वाइनिंग लेटर कब और कहां से मिलेगा, सभी अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना। सबसे पहले वीडियो को एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। दोस्तों जो यह अपडेट मैं आप लोग को बता रहा हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। यह ज्वाइनिंग लेटर जो जिसको हम ऑफर लेटर कहते हैं दोस्तों, ऑफर लेटर और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित है। पूरा प्रोसेस आप लोग को बताऊंगा, एक एक स्टेप आप लोग बहुत अच्छे से समझें। चलिए दोस्तों अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यूपी एनएचएम की तरफ से जो सत्रह हज़ार प्लस पोस्ट की भर्ती हो रही, जिसमें एएनएम फार्मासिस्ट और लैब टेक्नीशियन का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जिला आवंटन जो है आप सभी लोगों ने देख ही लिया है। वह जिला आवंटन का पीडीएफ आप लोग जो है निकाल कर रख लीजिए, जहां पर आपका हुआ है उस पेज को निकाल कर आप हाई मार्कर से हाईलाइट करके वह पेज और शॉर्ट लिस्ट वाला पेज दोनों पेज ले करके और उसके साथ में सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट से संबंधित मैं आप लोग को सब कुछ बता चुका हूँ। और एक बार मैं आप लोग को फिर से बता दे रहा हूँ कि सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ पाँच सेट आपको फ़ोटो कॉपी लेके जाना है और उसके साथ में सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पर चेक होंगे। कहाँ पर चेक होंगे दोस्तों? सीएमओ ऑफिस, जिस ज़िले में आपका हुआ है। जैसे मैं आप लोग को दिखा दे रहा हूँ एक एग्जाम्पल के तौर पे। जैसे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया गया है यह एएनएम के लिए है। अब एएनएम के लिए यहाँ पर दिया गया है अट्ठावन सौ तिहत्तर अभ्यर्थी शॉर्टलिस्ट हुए हैं। पहले नंबर पर जैसे कुमारी नेहा जी हैं, ये किसी भी ज़िले से बिलोंग करती हों अगर जो है, लेकिन इनको जो ज़िला अलॉट हुआ है अयोध्या हुआ है, तो इनको अयोध्या आ करके जिला अस्पताल सीएमओ ऑफिस में जाना पड़ेगा। वहाँ पर अपने सभी डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराना पड़ेगा इनको, और इस इस लिस्ट को लेकर वहाँ पे जाएं और अपना वहाँ पर नाम हाईलाइटेड मार्कर से करके लेके जाएं, दिखाएं, तो वहाँ पर आपका जो है उनके पास जो सीएमओ सर के पास लिस्ट रखी है उसमें नाम देखने के बाद आपका सभी डॉक्यूमेंट वेरीफाई करके आप एक आ, आपको एक जो है एनओसी सर्टिफिकेट दे देंगे, नॉन ऑब्जेक्शनल ऑब्जेक्शनल सर्टिफिकेट जिसको कहते हैं। जैसे यह एनयूएचएम प्रोग्राम है, जैसे कुमारी नेहा हैं, ये ये बीस तारीख से पहले पहले, यानी आज भी जा सकती हैं, कल भी जा सकती हैं, मतलब वर्किंग डे में जा सकती हैं। ये नहीं कि जो है किसी भी दिन चली जाएं, संडे को चले जाएं, ऐसा कुछ नहीं दोस्तों। वर्किंग डे में आपको जाना है और बीस तारीख के पहले पहले आप अंतिम दिन का इंतज़ार ना करें कि बीस तारीख को ही जाएं। वहाँ पर जाएंगे तो जाने के बाद आपका डॉक्यूमेंट सब कुछ चेक किया जाएगा। पहले तो लिस्ट में नाम देखा जाएगा। अगर आप लिस्ट वहाँ लेकर जाते हैं तो आपकी लिस्ट से उनकी लिस्ट को मिलान करने में आसानी हो जाएगी कितने सीरियल नंबर पर हैं। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर देख सकते हैं अंजलि चौधरी हैं, अंजलि चौधरी हैं तो इनका सिद्धार्थनगर हुआ, सिद्धार्थनगर आपको जाना पड़ेगा, जिला अस्पताल सीएमओ ऑफिस जाना पड़ेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कुमारी रुस्कार सिद्दीकी हैं, इनको बनारसी बना वाराणसी मिला है तो इनको बनारस जाना पड़ेगा। जिस ज़िले में आप शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, जैसे प्रियंका सिंह, इनका जो है संत कबीर नगर मिला है, और कुमारी आकांक्षा यादव जो हैं इनको प्रतापगढ़ मिला है, और महविश को बरेली मिला है, ज्योति को इटावा मिला है। तो ये अपने जिस ज़िले में हुआ है उस ज़िले में जाकर जिला अस्पताल सीएमओ ऑफिस पर जाएं, वहां पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराएं। डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के बाद अब उसके बाद क्या रहेगा दोस्तों, मैं वह आप लोग को दिखा रहा हूँ। कब आपको जो है ज्वाइनिंग लेटर मिलेगा उसको भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, वेरीफाई होने के बाद फिर आपको यह प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको यह सर्टिफिकेट ऑफ मेडिकल फिटनेस यह आपको बनवाना पड़ेगा एट द टाइम ज्वाइनिंग के समय। इसको भी मैं आप लोग को बताऊंगा अगले वीडियो में। और दोस्तों यह चीज़ मैं आपको इसके पहले वाले वीडियो में बता ही दिया था। आप लोग को 20 तारीख देखो यहाँ दिया है 20 तारीख या उससे पहले जिला स्वास्थ्य सोसाइटी नियमानुसार आपको जिला उस ज़िले में पहुँचना होगा। देखिए, और किसी का दोस्तों स्थानांतरण नहीं होगा अभी, इनका स्थानांतरण कब होगा वह बाद में होगा, म्यूचुअल, जब आप लोग अपना ज्वाइनिंग ले लेंगे। और दोस्तों एक चीज़ और है, जितने जल्दी आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा लेंगे उतने जल्दी ही आपको जो है सेंटर अलॉट हो जाएंगे, ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा। ज्वाइनिंग लेटर आपको तुरंत का तुरंत मिलेगा दोस्तों, वहीं पर मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको इंतज़ार करना पड़ेगा कि आपको इतना दिन रुकना पड़ेगा डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के लिए। आप उस ज़िले में जाइए, जिला अस्पताल सीएमओ ऑफिस पर, वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई होने के बाद आपको फिटनेस सर्टिफिकेट बनवाना है। फिटनेस सर्टिफिकेट बनवाने के बाद जो है दोस्तों आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा, आपका सेंटर अलॉट हो जाएगा। उसके बाद आप वहाँ से अपने सेंटर पर जा सकते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आप जितने जल्दी डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा लेंगे उतना ही बढ़िया आपके लिए रहेगा, उतने जल्दी ही आपको सेंटर अलॉट में हो मिल जाएंगे। और उसके बाद जो है यह सब अलॉटमेंट जो होगा, सेंटर अलॉटमेंट, चाहे जिला अस्पताल हो, C S C, P S C, dot centre, N M centre, जो भी अलॉट होगा वो सी एम ओ ऑफिस से ही होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका ऑफ़र लेटर बनकर तैयार है। आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराइए, फिटनेस सर्टिफिकेट बनवाइए, ज्वाइनिंग लेटर लीजिए और अपने कार्यभार ग्रहण स्थल पर जाइए। कार्यभार ग्रहण आख्या जो होता है दोस्तों वह भी आपको मिलेगा वहीं पर, वहीं से सब कुछ मिलेगा। अब मैं आप लोग को अगले वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि फिटनेस सर्टिफिकेट कैसे कैसे क्या बनना है, उसको पूरा अच्छे से समझ लीजिएगा दोस्तों। और साथ में जिन अभ्यर्थियों को नहीं समझ में आ रहा है वह भी जो है कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। हाँ दोस्तों एक चीज़ और है, अभ्यर्थी पूछा कर रहे हैं सर हमारे डॉक्यूमेंट में त्रुटि है तो क्या करें। अब आप दोस्तों किसी भी ज़िले में, जिस भी ज़िले में आपका हुआ है, ये नहीं कि उसी ज़िले से आप जो है शपथ पत्र बनवाएं। कहीं से भी आप शपथ पत्र बनवा कर ले जाकर लगा सकते हैं। छोटी छोटी त्रुटियों के लिए एक दस रुपये का शपथ पत्र बनवा कर उसमें सभी मेंशन करवा दीजिए। मैंने आप लोग को शपथ पत्र का प्रारूप भी बताया था कि ऐसे ही बनेगा, और जिन्होंने नहीं देखा है तो वह वीडियो में जाकर देख सकते हैं कि कैसे शपथ पत्र बनवाना है। अगर नहीं समझ में आता है तो आप तहसील में जाइए, वहाँ पर अपनी समस्या बताइए, तो वहाँ पर जो टाइपराइटर होते हैं वो सब जो है और वकील साहब के माध्यम से आपका शपथ पत्र बन जाएगा, कोई दिक्कत परेशानी नहीं होगी। दस रुपये के स्टाम्प पेपर पर ही बनवाना है दोस्तों। और इसके साथ में वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों की बात कर रहा हूँ। वेटिंग लिस्ट वाले अभ्यर्थियों के लिए इसी देखिए बीस फर, फरवरी के बाद कभी भी उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नोटिस देखने को मिल जाएगी। और पंद्रह मार्च के पहले पहले यह भर्ती कंप्लीट होनी है। स्टाफ नर्स के भी अभ्यर्थी परेशान ना हो, हो सकता है आज या कल में जिला आवंटन लिस्ट उन लोगों का भी आ जाए। जिला आवंटन लिस्ट बनकर एकदम तैयार है। स्टाफ नर्स के अभ्यर्थी बार बार पूछा कर रहे हैं सर कैसे क्या होगा। कुछ नहीं दोस्तों, सब कुछ आपका काम जो है अंडर प्रोसेस है और सब फाइनल भी हो चुका है, क्योंकि आगे नई भर्तियां आ रही हैं। सी एच ओ की देख रहे हैं पचपन सौ बयासी पोस्ट आ गई है, वो भी मेरिट के आधार पर है। मेरिट के आधार पर होगा तो उसके बाद शॉर्ट लिस्टिंग होगा, डॉक्यूमेंट वेरीफाई होगा, वो भी दोस्तों आचार संहिता लगने से पहले पहले सब कुछ जो है उसका भी कंप्लीट होना है, क्योंकि 16 अप्रैल से चुनाव चुनावी घोषणा हो गई है। तो जिन अभ्यर्थियों को जो कुछ ना समझ में आए कमेंट के माध्यम से ज़रूर पूछिए दोस्तों, बिल्कुल आपको जवाब दिया जाएगा। और फार्मासिस्ट लैब टेक्नीशियन के अभ्यर्थी परेशान ना हो, कुछ अभ्यर्थियों को होल्ड करके रखा गया है। जैसे बहुत से अभ्यर्थी पूछा कर रहे हैं कि सर मेरा जो है शॉर्ट लिस्ट वाले में नाम था लेकिन जिला आवंटन में नाम नहीं है। बिल्कुल दोस्तों मानता हूँ नहीं है, क्योंकि दस अभ्यर्थी को होल्ड करके रखा गया, फार्मासिस्ट के अभ्यर्थी हैं और कुछ अभ्यर्थी लैब टेक्नीशियन के हैं, वो भी नोटिस आप लोग को देखने को मिलेगा। एएनएम में जो है दोस्तों अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट था, तो अट्ठावन सौ तिहत्तर पोस्ट की सभी आ गई है। जिन अभ्यर्थियों जो अभ्यर्थी कह रहे हैं कि सर मेरा शॉर्ट लिस्ट में नाम था इसमें नहीं है, बहुत ध्यान से देखें, है आपका नाम, एक एक नाम देखिए, सर्च करिए दोस्तों, आपको मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा दोस्तों। ज्वाइनिंग लेटर आपको वहीं पर मिलेगा और आज से ही आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाना शुरू कर दीजिए और 20 फरवरी से पहले पहले आपका जिससे सब कुछ कंप्लीट हो जाए और अपने कार्यभार ग्रहण स्थल पर पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।